Hello guys welcome back to my YouTube channel. So guys आज मैं करने वाली हूँ weekly skin care routine. So ये teenagers के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है वीडियो। फेस वॉश के लिए मैंने यूज़ किया है लैक्मे का blush and glow kiwi crush face wash. इसमें कीवी में होती है विटामिन सी जो कि हमारे फेस के लिए काफ़ी अच्छा है। ये स्किन को बिल्कुल भी ड्राई आउट नहीं करता। हम कभी फेस वॉश करते हैं तो ऐसा लगता है ना स्किन हमारी एकदम ड्राई ड्राई सी लगती है, लेकिन इससे बिल्कुल भी नहीं लगती। तो जिनकी ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन वाले, ऑल स्किन टाइप सभी लोग यूज़ कर सकते हैं इस फेस वॉश को। एंड teenagers इसे इजीली परचेज़ भी कर सकते हैं। एंड जितने भी वीडियो में मैंने प्रोडक्ट यूज़ करें सभी अफोर्डेबल रेंज में हैं। सो गाइज़ मैं अच्छे से मसाज कर लूँगी फेस वॉश से। तो अब मैं इसको टू थ्री मिनट तक मसाज करने के बाद मैं फेस वॉश कर लूँगी। सो गाइज़ मैंने फेस वॉश कर लिया है। आप देख सकते हैं जितना भी मेरे फेस पे डेड ऑयल था सब रिमूव हो गया एंड क्लियर स्किन लग रही है। सो गाइज़ नेक्स्ट स्क्रब के लिए मैं यूज़ करूँगी बायोटिक का bio papaya revitalising tan removal scrub for all skin type. ये ऑल स्किन टाइप स्क्रब है एंड काफ़ी अफोर्डेबल है। teenagers इसे इजीली परचेज़ कर सकते हैं। तो स्क्रब अप्लाई कर लिया है मैंने, तो इसे अब मैं सिर्फ टू थ्री मिनट्स तक अप्लाई करूँगी। जितनी भी डेड सेल्स होंगे मेरे फेस पे, जितनी भी डेड इम्प्योरिटीज़ होगी सभी निकल जाएगी अच्छे से। सो गाइज स्क्रब आप वीक में एक से दो बार ज़रूर किया करें। जब हम स्किन केयर नहीं करते हैं, स्क्रब फेस पैक वगैरह कुछ अप्लाई नहीं करते हैं, तभी हमारे फेस पे पिंपल्स, एक्ने की problem and and dark spots रह जाते हैं। जितनी भी प्रॉब्लम होती है ना वो सब हमारी वजह से ही होती है, because हम अपनी स्किन की केयर ही नहीं करते हैं। वैसे भी समर्स आने वाले हैं तो आप वीक में एक से दो बार स्क्रब ज़रूर किया करो। सो, स्क्रब करने के बाद में मैंने फेस वॉश कर लिया, तो आप देख सकते हैं फेस कितना क्लीन लग रहा है। जितनी भी डेड इम्प्योरिटीज़ थी सब निकल गई। सो, अब मैं यूज़ करूँगी फेस पैक के लिए बायोटिक का ही pigmentation and tan removal face pack for all skin type. Biotique के सभी प्रोडक्ट ऑल स्किन टाइप के लिए होते हैं। तो ये फेस पैक हेल्प करेगा स्किन के टैन को रिमूव करने में। कभी क्या होता है हम धूप में निकल जाते हैं बाहर, स्क्रब वगैरह कुछ भी नहीं करते हैं, तो आप बस एक बार इस फेस पैक को अप्लाई करना, आप देखेंगे इंस्टेंट रिजल्ट। Because ये जितना भी हमारे फेस पे सन टैन हो जाता है ना सबको रिमूव कर देता है। एंड इसमें काफ़ी सारे फ्रूट्स हैं जो कि हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। एंड समर्स में तो फ्रूट्स भरे फेस पैक अप्लाई करने में मज़े ही आते हैं। काफ़ी बेनिफिशियल है हमारे लिए एंड इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट भी हैं। सो, इसमें है मुल्तानी मिट्टी, गेरू पाउडर, जैसे इस बलास में टोमेटो जूस, पाइनएप्पल जूस, बबूल गोंद। तो इसमें बहुत अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट है जो कि हमारे सन टैन को रिमूव करने में हेल्प करेगा एंड हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन को ठीक करने में हेल्प करेगा एंड फेस को इंस्टेंट ब्राइटनेस प्रोवाइड करेगा। सो, इसे अब मैं 20-25 मिनट के लिए ऐसे ही लगा छोड़ दूंगी। सो गाइस फेस ड्राई होने के बाद मैं अब फेस वॉश कर लूँगी अपना।
तो आप देख सकते हैं पहले से और ज़्यादा फेस निखर गया है, इंस्टेंट ब्राइटनेस आ चुकी है। जितना भी टैन मेरे फेस पे था वो सब रिमूव हो गया। एंड आप भी ट्राई करके देखना, बहुत अफोर्डेबल है, seventy five rupees only. Next मैं टोनर के लिए यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का फेशियल मिस्ट। एंड ये भी बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में ही आता है। ये इजीली आपको सेवेंटी सेवेंटी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगा एंड आप डिस्काउंट पे परचेज़ करेंगे तो आपको और भी सस्ता मिल जाएगा। तो मैं इसे एज अ टोनर अप्लाई कर लूँगी अपने फेस पे। मैं क्या करती हूँ, अपने टोनर्स को फ्रिज में रख देती हूँ ताकि अप्लाई करूँ तो ठंडा ठंडा फील हो। तो गाइस टोनर आप ज़रूर अप्लाई किया करें। क्या होता है, हम फेस पैक स्क्रब अप्लाई कर लें तो ना हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं, तो जिससे पोर्स ओपन हो जाते हैं धूल मिट्टी अंदर चली जाती है, उससे पिंपल निकलते हैं। तो आप इनको क्लोज़ करने के लिए टोनर ज़रूर अप्लाई किया करें ताकि क्लोज़ हो जाए ये। तो अब मैं नेक्स्ट यूज़ करूँगी गुड वाइब्स का rosehip serum. So guys rosehip serum इसलिए अप्लाई किया मैंने बिकॉज़ ये डीपली जाके नरिश कर देता है स्किन को, ये डीपली मॉइस्चर करता है। और जो हम क्रीम वगैरह अप्लाई करते हैं वो भी मॉइस्चर करते हैं, बट ये डीपली मॉइस्चर कर देता है स्किन। एंड मेरी स्किन ड्राई है तो थोड़ा मुझे एक्स्ट्रा मॉइस्चर देना पड़ता है स्किन को, इसलिए मैंने फेस सीरम अप्लाई किया। एंड अब समर आने वाली है, अगर आप ऑयली स्किन है आपकी तो आप विटामिन सी का सीरम अप्लाई करें, कोई भी वाटर बेस्ड सीरम अप्लाई करें। तो मेरी ड्राई स्किन है इसलिए मैं ये ऑयल वाला अप्लाई कर रही हूँ। सो नेक्स्ट मैंने यूज़ किया है Nivea soft vitamin E light moisturiser. बहुत बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र है समर्स के लिए। ये ऑयली स्किन वाले, ड्राई स्किन वाले, all skin type, combination skin सभी ट्राई कर सकते हैं इसको। ये ना बिल्कुल भी फेस पे ऐसा नहीं लगता कि ऑयल अप्लाई कर लिया हो हमने, फेस को एकदम फ्रीली कर देता है, मतलब कि बिल्कुल भी चिपचिप नहीं करता स्किन पे। सो आप इसे ज़रूर अप्लाई करें, समर के लिए ये बेस्ट प्रोडक्ट है, जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र है। सो नेक्स्ट मैं अब यूज़ करूँगी बायोटिक की लिप बाम, जो कि ब्लैक लिप्स को, जो भी काली परत जम जाती है ना हमारे लिप्स पे, उसको रिमूव करने में हेल्प करेगी एंड नेचुरली पिंक बनाएगी। सो गाइज़ मेरा weekly skin care routine हो गया, तो आप भी ज़रूर किया करें। बिल्कुल भी स्किन केयर को तो बिल्कुल स्किप मत किया करो। स्किन केयर करेंगे तो तभी आपकी स्किन हेल्दी Glowing लगेगी, ज़्यादा मेकअप प्रोडक्ट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी स्किन ऐसे ही हेल्दी अच्छी लगेगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।